इसमें और कितने लोगों की गिरफ्तारी मुमकिन है वकील साहब?
अभी बहुत अभी चार पांच लोग रडार पर हैं इसमें जो इस तरह का हरकत किए हैं। और आपको आपके चैनल चूँकि जिम्मेदार चैनल है, इसीलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से उन तमाम लोगों को आगाह करता हूँ। लग रहा था यदि खेसारी लाल जी जैसे स्टार को गाली दिया तो कुछ नहीं, उसका बाल बांका हुआ। ये तमाम उन लोगों के लिए है जिनके घर में बहू बेटियां हैं। लोग कहते हैं कि बदला लेने के लिए बहुत लोग पिस्तौल ढूंढते हैं और समझदार लोग एक वकील को ढूंढते हैं। लेट इसलिए हुआ कि पुलिस को लगता है कि यदि आप ऐसे मामले में यदि आप कोई विधिवत कार्रवाई नहीं करते हैं तो प्रश्न उठने लगते हैं। तो समाज में तनाव पैदा करने की और हिंसा भड़काने की पुरजोर कोशिश की, वो जातीय रंग देने की भी कोशिश किया ताकि उनको अब जो है जब तक अपने गलती का एहसास ना हो और गलती का जब उसको पूरी तरह से एहसास हो जाएगा तभी जाके वो जेल से निकले, अदरवाइज नहीं।
भोजपुरी की अश्लीलता को लेकर के समाज हमेशा से चिंतित रहा है, लेकिन जब भोजपुरी स्टार khesarilal yadav की बेटी पर Pankaj सिंह ने फिल्मी गाना गाया और उसको लेकर के जब विवाद बढ़ा तो ये विवाद जातिगत हिंसा की तरफ जाने लगा। लेकिन इस दौरान जिस वकील ने इस पूरे मामले को डील किया और Pankaj सिंह जिसकी गिरफ्तारी की मांग उठ रही थी उसे आखिरकार गिरफ्तार कर लिया गया और khesari lal yadav के जो लीगल एडवाइजर रहे हैं, जो patna हाईकोर्ट के एडवोकेट हैं शिवनंदन भारती, हमारे साथ बात करने के लिए है। ये विवाद बहुत बढ़ गया वकील साहब, लेकिन आपने तो गिरफ्तार करवा दिया तो लोगों का तो हौसला टूटा इस सारे मामलों को लेकर।
नहीं नहीं देखिए, ये सवाल ये khesari lal yadav जी का का नहीं है, ये तमाम उन लोगों के लिए है जिनके घर में बहू बेटियां हैं और कोई भी आदमी असामाजिक तत्व उसका फोटो लगाकर यदि अश्लील बातें परोसते हैं तो ये समाज में उन लोगों का मनोबल बढ़ रहा था। लोगों को लग रहा था यदि खेसारी लाल जी जैसे स्टार को गाली दिया तो कुछ नहीं, उसका बाल बांका हुआ, तो समाज में अराजकता की स्थिति आ जाती। इस पर उन्होंने खेसारी लाल जी ने एक एक अपना वो जो फिल्मी कैरियर है उसके अलावा एक सामाजिक वो समझिए कि एक तरह से प्रेरणादायक काम किया है कि चुप मत रहिए, यदि आपके साथ कोई जुर्म कर रहा है तो कानून, लोग कहते हैं ना कि बदला लेने के लिए बहुत लोग पिस्तौल ढूंढते हैं और समझदार लोग एक वकील को ढूंढते हैं, तो उन्होंने अपनी समझदारी दिखाई। उनको लगा कि इस पूरे प्रकरण में कैसे उनको सबक सिखाया जाए, तो उन्होंने कानूनी अपना जो राय मशवरा किया, उसमें जो हमको बेस्ट एडवाइस लगा उनको किया और ऐसे परिस्थिति में जो है सो आज नतीजा ये है कि वो सलाखों के पीछे है।
khesari lal yadav समेत भोजपुरी के जितने भी चाहने वाले लोग हैं वो लगातार उसकी गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे। सोशल मीडिया पे युवाओं ने एक बड़ी कैंपेन चलाई, लेकिन आपने चुटकी में उसको गिरफ्तार करवा दिया।
नहीं नहीं, आपको चुटकी की बात मैं नहीं कह सकता। देखिए, ये चूँकि इसमें ये बड़े स्टार थे तो इसमें लेट हुआ है। लेट इसलिए हुआ कि पुलिस को लगता है कि यदि आप ऐसे मामले में यदि आप कोई विधिवत कार्रवाई नहीं करते हैं तो प्रश्न उठने लगते हैं। इसीलिए पुलिस ऑफिसर्स ने यहाँ के बहुत विधिवत जो भी चीज़ है अनुसंधान के दौरान जो उनको लगा, प्रथम दृष्टया मामला लगा कि गिरफ्तार करने के लिए जो मेमोरेंडम बनता है उसका पूरा उन्होंने तैयार किया। बजाबते वो लड़का अपने आप को छुपा हुआ था। पुलिस के लिए सिरदर्दी ये बन गई थी कि बार बार लाइव आकर वो जो है सो और मामला को भड़का रहा था, उग्र कर रहा था और एक तरीके से वो बिहार पुलिस को चैलेंज कर रहा था कि आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं।
उग्र कर रहा था।
और रिपीटेशन था और तमाम समाज में तनाव पैदा करने की और हिंसा भड़काने की पुरजोर कोशिश की, वो जातीय रंग देने की भी कोशिश किया।
तो पुलिस ऐसे परिस्थिति में विधिवत जो भी कार्रवाई हुई और बिहार पुलिस ने अपनी तत्परता दिखाई और जो वहाँ के माननीय एसएसपी जी के द्वारा भी इस पे जो है सो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया, तो जो लोग इसमें जो है सो त्वरित कार्रवाई करते हुए इसको किया, उसको उनको पुरस्कृत भी किया गया। तो ये बिहार पुलिस के लिए बहुत बड़ी, और यदि इस पर कार्रवाई नहीं होती तो मैसेज ये जाता कि सभी लोग इस तरीके का एक दूसरे पर छींटाकशी करते, निम्न स्तरीय कार्य होता, और गाली का जवाब गाली से, इनके भी समर्थक उनको गाली देते, उनके समर्थक उनको गाली देते, हर आदमी का अपना प्रशंसक है। तो ऐसे परिस्थिति में मामला बहुत ज़्यादा बढ़ जाता, इसीलिए उन्होंने पुलिस, बिहार पुलिस ने अपनी तत्परता दिखाई, जो सराहनीय भी है।
आज आपकी मुलाकात हुई, खेसारी लाल यादव आपसे मिलने के लिए पहुंचे थे, एक उम्मीद उनको भरोसा जगी है और एक तरह से समाज के लिए भी एक मिसाल है कि जिसने इस तरह की हरकत की उसको गिरफ्तार किया गया। आज क्या कुछ मुलाकात हुई और आप तो उनके वकील हो चुके हैं, सारी जो लीगल एडवाइस है वो आप ही दे रहे हैं, आज मुलाकात में क्या कुछ खास रहा?
देखिए, कुछ स्ट्रेटजिकली बातें तो मैं ऑन कैमरा नहीं बता सकता, लेकिन इतनी बात समझिए कि उनको अभी जी बेल नहीं हो, उस पर हम लोगों का अपना है कि इस मामले को सारे न्यायालय को अवगत कराएंगे कि ये ये मामला है, कितनी गंभीर नेचर का अपराध है, ताकि उनको अब जो है जब तक अपने गलती का एहसास ना हो, और गलती का जब उसको पूरी तरह से एहसास हो जाएगा तभी जाके वो जेल से निकले, अदरवाइज नहीं है। हमारा और देखिए खेसारी खेसारी लाल जी भी बहुत दयालु प्रवृत्ति के हैं, उनको था भी कि मैंने समझाया, मौका दिया, फिर भी वो मानने को तैयार नहीं। और देखिए बहुत एक कलाकार अलग मामला है, और वो लाइव जब आए थे उस उन उस बात में भी उनकी संवेदना दिखती थी। वो एक कलाकार के तौर पर उस दिन लाइव नहीं आए थे, एक पिता होने के नाते वो उन्होंने कहा भी था कि मैं पिता के तौर पर आज पेश हो रहा हूँ, और वो भावुक हो गए थे।
रोने लगे थे, भावुक हो गए थे पूरी तरह से।
और वो बनावटी बातें नहीं होती नहीं, किसी के अपने आप को खेसारी लाल जी के जगह पर रख के देखेंगे आप तो आपको लगेगा कि एक मासूम सी बच्ची और लाइव है, सोशल साइट पर सब है, वो देखती है और अपने पिता से पूछती है कि पिताजी ये क्या हो रहा है, क्यों लोग मुझे गाली दे रहे हैं, तो उस मासूम को कैसे समझाया जाता। तो ये बहुत बड़ी बात है, और अन्य बहुत सारी बातें हैं जो एफआईआर की बातें हैं जो अभी नहीं कर सकते।
इसमें और कितने लोगों की गिरफ्तारी मुमकिन है वकील साहब?
अभी बहुत अभी चार पांच लोग रडार पर हैं इसमें जो इस तरह का हरकत किए हैं। और आपको आपके चैनल चूँकि जिम्मेदार चैनल है, इसीलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से उन तमाम लोगों को आगाह करता हूँ कि आप यदि भोजपुरी का के हिमायती करते हैं, भोजपुरी का सही में आप चाहते हैं कि भोजपुरी अपने मुकाम तक पहुँचे, तो आप ऐसे वो नीच हरकत ना करें कि एक दूसरे को गाली देना, इससे भोजपुरी समाज का जो है सो बदनामी होती है, लोग डिफेम करते हैं। तो ऐसे लोगों को सबक सिखाने के लिए जो लोगों को लगता है कि ये गलत कर रहे हैं तो आप कानून के शरण में आइए, त्वरित कार्रवाई होगी। एक तो ये बात हो गई, और दूसरी बात, बहुत सारे लोग सोशल साइट पर एक दूसरे को जलील करने के लिए अनाप शनाप बिना कोई सिर पैर के बात को रखते हैं, चाहे वो कोई मीडिया वाले मैन का यदि अच्छा दिया तो उनके बारे में भी गलत कमेंट कर देते हैं, या कोई फेसबुक पर फोटो दिया तो उस पर भी गलत कमेंट कर देते हैं। तो उनकी एक सूची बनाइए और उस पर साइबर क्राइम में तुरंत कार्रवाई होती है। इसका एक जीता जागता उदाहरण ये है। बस बशर्ते यह है कि शिद्दत के साथ और सही तरीके से आप अपनी शिकायत दर्ज कीजिए, सही जगह पर ज़रूर कार्रवाई होगी।
शिवनंदन भारती जी, क्या लगता है आपको जिस तरह से रणनीति आप बना रहे हैं कोर्ट के सामने, कोर्ट जब खुलेगा तो आप कोशिश ये रहेगी कि Pankaj सिंह को किसी भी कीमत पर बेल नहीं मिले?
देखिए, अब बेल किसी भी कीमत, किसी भी कीमत का तो बात मैं नहीं कर सकता, लेकिन हमारी वो पुरजोर कोशिश रहेगी कि उसको अभी जब तक कि उसको गलती का एहसास ना हो तब तक उसको बेल ना मिले।
एक आखिरी सवाल, कि आप भी एक सामाजिक ज़िंदगी जीते हैं, समाज में आपकी भी अपनी पैठ है, सब कुछ है, लेकिन जिस तरह से अश्लीलता फैली है लगातार भोजपुरी को लेकर के, नाम लेकर के किसी महिला का या इस तरह का जो एक संबोधन करके गाना गाया जाता है, उससे बेहयाई तो आम होती जा रही है, तो इस पर जो कानूनी शिकंजा है उसको कसने के लिए लोग किस तरह से आ सकते हैं?
देखिए, आपको मैं जानकारी के लिए बता दूं कि अभी बहुत सारे लोग इतनी माने गाली गलौज के डायरेक्ट आते हैं चैनल पर, ये कदापि उचित नहीं है।
हम्म।
आप यदि अपनी गुस्सा को भी जाहिर करने का एक शालीनता होता है, और दायरा है, जब खास करके आपकी ज़िम्मेदारी और बढ़ जाती है जब आप माइक के सामने होते हैं।
इसका एक दायरा है,
गाली देने के लिए तो आदमी किसी को कितनी भी, और लोग में क्या है, व्यूज़ पाने के चक्कर में अपनी वो मर्यादा की सीमा को लांघ जाते हैं। और उसमें नियम यह है साइबर का, चूँकि बहुत सारे जो चैनल वाले हैं उन उन लोगों की भी तरफ से थोड़ी बहुत कमी हो रही है कि आप कोई यदि कोई अश्लील चीज़ है, अश्लील शब्द है तो उस पर वो ब्लड कर दिया जाता है, लेकिन वो नहीं करते हैं।
ब्लर कर दिया।
तो ऐसे में यदि कोई लीगल नोटिस उसको उनको जाता है या कानूनी रूप से जाते हैं तो उनके चैनल भी बंद हो जाएगी। तो ऐसे चीज मीडिया भाइयों से भी हमारा आग्रह है कि आप भी अपने पूरे नॉर्म्स को पकड़ के तब काम कीजिए तो बेहतर होगा। क्योंकि आपको जब आप इंटरव्यू लिए लेते ले रहे होते हैं तो दो से चार लोग होते हैं, लेकिन उसके बाद आपको लाखों लोग देखते हैं।
हम्म।
तो ये मत सोचिए कि आप दो आदमी के सामने लिया, इसी लाखों लोगों को कभी इकट्ठा करने के लिए रैलियां की करनी पड़ती थी जिसमें लाखों करोड़ों खर्च होता था। तो अब ऐसी संसाधन आ गया है कि आप एक मोबाइल और एक कैमरा और एक मोबाइल से आप रिकॉर्ड कर कर लाखों मिलियंस में लोगों को आप पहुंचाते हैं, तो आपकी ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि किन शब्दों का हम इसमें उपयोग करें। और ऐसे लोगों का इग्नोर कीजिए जो लोग अब गाली गलौज या अश्लील हरकत करते हुए समाज में आ रहे हैं, तो ऐसे लोगों का बहिष्कार होना चाहिए। आपकी और हमारी सबकी जिम्मेदारी है।
तो ये थे हमारे साथ patna हाईकोर्ट के एडवोकेट शिवनंदन भारती, जिन्होंने मामला जो प्रकरण था उनकी बेटी को लेकर के जिस तरह से Pankaj सिंह ने गाना गाया था, अश्लीलता फैलाई थी, उसमें उसकी गिरफ्तारी हो चुकी है। और वकील साहब ने यह भी बताया कि इस मामले में कुछ और लोग हैं जिन्हें पकड़ने का प्रयास प्रशासन के द्वारा किया जाएगा इस पूरे मामले को लेकर के। और इन्होंने ये भी कहा कि जो अश्लीलता फैलती है, जो बेहयाई एक तरह से सोशल मीडिया के सहारे फैलाई जाती है, उसमें समाज की भी एक बड़ी जिम्मेदारी है, भूमिका है कि इसको ख़त्म किया जाए ताकि एक बेहतर माहौल हो। इसलिए कि सोशल मीडिया के ज़माने में जो चीज़ें हैं वो बहुत तेज़ी से फैलती हैं और ऐसे हालात में हमारी जिम्मेदारी बढ़ जाती है।